हेलो फैंस आज तो पहरा है और ठंड भी खूब है और पौदों का हाल बहुत खराब हो चुका है यह देखिए सब पत्ते पीले पढ़ते जा रहे हैं यह बेल पत्तर का यहाल ऐसा हो गया है एक जोरा का भी हाल ऐसा ही है लेकि कलिया इसमें बरावर से आ रही है देखिए यह कुछ नहीं गुच्छे बन गए हैं काफी सारे बने हैं लेकि पत्तियों पर काफी स्पोटिंग है मौसम भी ऐसा धुलगा सा हो रहा है लोली न तो सही चलता है विबकुल इसके कोई भी दिक्कत नहीं आती है ना इसमें कोई पज़ण का चक्कर है मनी प्लांट में हो जाता है तो इसकी भी हम हत्क्या सफाई करते हैं चलते हैं बरसात में तो मनी प्लांट बहुत सुंदर हो जाता है क्रोटन का हाल ऐसा है पौदों की जुलाई यही तक टैंडिंग हो नहीं पाई है कि देखिए इतने पीले पत्ते समय समय तक तोड़ने पड़ते हैं कि चलते हैं जैलरी में अपनी कि प्रोड़निया हमारी खुबबानी हो रही है जैना भी अच्छा खिलने लगा और यह दवानी देखिए कि प्रोड़नी हो गई इसके भी तैयारी है फुल्जी इसके यह कली आई गई इसके अभी नहीं आई है यह पौदी में भी ऐसा ही लग रहा है मुझे कुछ दिफीज हो गई बर्वीना में बढ़तो रहा है पर इसके नोग पे पत्ते पीले-पीले से पढ़ रही है लेकिन यह वाला बिल्कुल सही है लुच्छे आ गई है सब यह मैंने उठा के च्छाओं में रखे जो मेरे दीवारों पर रखेंगे थे इतना काम करने में ही हाथ बिल्कुल ठंडे हो जाती है सुन हो जाती है लेकिन करना तो पड़ता है यह पौद होगा अगर नहीं देखेंगे तो पौद हमारे बिल्कुल बेकार हो जाएंगे इतनी कियर बहुत जरूरी है लेकिन दुलाई में जो थोड़ा बहुत लग जाता है पक्तों पर यह अभी मुस्तरबाद में कैंची से काटूंगी यह वाला पौदा का मेरा एक दिन में देखें कितना डैमेज हो गया अब इसको भी मैं छाओं में रखेंगी उठा के जानी किसी शेट के नीचे सारे पत्ते इसके बेकार हो रहे हैं कि अधिया से तोलने पड़ती है यह मैं अच्छा ही नहीं लगेगा पौदा बिलकुल इतनी इसमें रोज होती है कि कनेर अपना सबसे बढ़िया चल रहा है अब कली इसमें नहीं आई है अभी कि इसकी भी थोड़ी सी सफाई करते हैं कि कटिंग तो होई गई है यह बद यह जो पुराने पत्ते हैं यह तो बेकार हो नहीं है निवेश्यारी कटिंग हो गई है मेरी सब मैंने यह देगी तुरे पत्ते सब आटा दिये पता नहीं इसमें किस चीज के पौधे जब ही है यह शाद ऐसे जंगली टैप बाले ननी ननी पौधे हैं लेकर कितनी सुन्दा लग रहे हैं देखिए तो यह है आज की मेरी पौधे की अपडेट तेंक्स फोर बचेगी